भीहार से हैं राज स्वागत है आपका। हमेशा दिमाग में चलता है कि मुझे कुछ हो गया है और यह हमेशा बह्य हो गया जबकि मुझे पता है कि मुझे कुछ भी नहीं हुआ आपकी उम्र है? forty ना ठीक है जी दीए अपने आपको मस्रूफ कीजिए कहीं busy करिये किसी काम में लगाईये और धनिया आप जानते हैं धनिया kitchen में जो धनिया होता है धनिया का दाना अपने घर में किसी से कहीए इसको powder बना दिये धनिया को खुबारिक powder और यह पौडर बना लें से जो दो सो गेराम धनिया है है और एक आता है सिरकाा अलोवीरा का सिरका वैंगर अलोवीरा यह तीन चमच को एक गिलास पानी में ढलें और अधा चमच धनिया खाएं और यह अलो कसिर का यूख जो पानी है यह पी कर सो जाये करें आपको फाइदा मुम्किन है जी अमबाला से है राम चरण जी स्वागत है आपका हालो हां जी बोलाओ मैडम जी अपने बेटे के बारे माइ बात की है हां जी बात की जी इसको जहटके लगती है क्या बताए डॉक्टर ने क्यों लगते है डॉक्टर के समझ में कुछ आ ही नहीं रहा जी जटके जो जटके लेता है और उपर को देखता है तो देखता ही रहता है मतलब पान-दस मिना कोई चीज को छुएगा तो चूता ही रहेगा कितनी उमर बताए आपने सोला साल बताएगे ना हां जी लगबगर है बाइस साल का जी फिक्र ना करें और एक चीज बता रहा हूं में वो इस्तमाल कराए रोजाना रात के समय देखे तीन चम्मच तीन चम्मच आपको लेना है अलोविरा का सिर्का अलोविरा का सिर्का यानि वनेगर तीन चम्मच और एक गलास पानी में डाले और एक चुटकी में जितना खाने का सोडा आए वो डाल दे इसमें ज्छाक से निकलने लगे तो पानी मिला दे और रोजाना रात के समय जब सोने का समय हो जाए तो एक बा लगेगा लेकिन बच्चे को फाइदा होना मुंकिन है। जरूर ले सकते, जरूर ले सकते हैं। पानी में मिलाकर एक बार ले या दो बार भी ले सकते हैं दिन में। आपकी पत्नी ले सकते हैं। उनको फाइदा मुम्किन है। आप इसको शुरू करें। लेकिन ये अपने घर में ये होना चाहिए। वेस्टन ट्वाइलेट इनको भी कमर में या घुटनों में दाद है। तो उससे फिर गौंसिया को और हमें बहुत मदद मिल जाती है। आपको फाइदा पहुंचाने में। जी, अंबाला से हैं, तेजपाल जी, स्वागत है आपका। आजी, ऐसा है मेरी मिशिज को लिवर सरोसिस है। उम्र क्या अंकी। उमर उनकी 300 साल, 63 एर। ठीक है। अच्छे, देखिए, मेरी बात और से सुनिये। एक आती है, दवा जिसको कहते हैं कुटकी। के, यू, टी, कुट, के, आई, कुटकी। ये आयरुवेदिक युनानी नाम है। ये दवा जड़ी बुटी है। बाहर से सफेद सी और अंदर से हरी होती है। सुकी भी मिलती है। ये पहाड़ों की जड़ी बुटी है। कुटकी लिख लीजे। ये खरीद लीजे सो ग्राम असली मिलें कहीं पर और इसको पौडर बनाके रखिए। और एक आता है जैतून का सिर्का या अलविरा का सिर्का। इन दोनों मेंसे कोई भी सिर्का मिलें असली तो ले लिजे। अलविरा का सिर्का तीन चमच एक गिलास पानी में डालें। और ये कुटकी का पौडर जो है ये एक चुटकी जबान पर रखें और इस पानी के साथ पी ले। यह दवा जब जुबान पर रखेंगे तो फीकी से लगेगी थोड़ी देर बाद कड़वी लगने लगेगी तो घबराएं नहीं जितनी देर रखेंगे इतनी कड़वी होती जाती है यह आप रोज आना कम असकम एक बार ज्यादे ज्यादा दो बार अपनी पत्ने को पिलाए भगवान से खूब मदद मांगे उनको फायदा मुमकिन है गुड़गाओं से है संगीता जी स्वागत है आपका मरम हां जी मैं डॉक्टर साब से बात कनमीती जी ठीक है जी बताईए क्या सवाल है मैं आपकी बात सुन रहा हूं डॉक्टर साब नमस्ते बोल रही हूं जी जी अदर गुड़गाए था जी एक महीना हो गया लेते लेते चार तारिक से ले रही हूं मैं देसंबर से तो सर मेरे थोड़ा आराम है उससे मेरे घुटनों के लिए मंगाया था मैंने और सर एक बात और मैंने पूछनी थी कि जो मतलब मेरे ना एक वारी मैं जोडों के द कारी था था तो उन्होंने मतलब सीरा नहीं लगाया था पर न बार बार वो उससे कट मारते थे बिलेट से तो सर वो मेरे ठीक हो गया पर उसी दिन मुझे एक साल हो गया पर एक साल से मेरे अंदर दर्द रहता उसमें और उसकी वज़े से एक गुटन में ज्यादा दर्द जी जो फोड अंदर से ऐसा लगता है जैसा अंदर जखाम है मेरा बीबी सर तो उसके लिए पूछना था सर और दूसरा मैंने पूछना था मेरे जीजा जी है 70-50 साल के हैं उनको दो पदम भी चलते हैं तो उनको सांस चड़ जाता है जी ठीक है हाँ देखिए जीजा जी का खूब ख्यार लखिए और आपको तो फाइदा शुरू हो गया बैस्टन ट्वालेट का भी प्रियोग कर रहें जो कुर्सी वाला सोचा ले होता है और यह जो आपको वो है इंजेक्शन की जगा की वज़े से तो अलसी ले लीजे अलसी दो तीन सो गिराम लेकर भून कर रखे उसको पाउडर बना कर रखे हलका सा भूना है और एक चमच रोजाना खालिया करिए अलसी और गौनसिया खालिया करिए इसके साथ तो वो जगा भी आपकी ठीक हो मुम्किन है और अभी आपको एक महीना हुआ है फाइदा शुरू हो गया ये गौन खतम होते होते आपको मुकमल फाइदा मुम्किन है मुचरते आप बजन वगेरा ना उठाएं और वेस्टन ट्वालेट यूज करें जी जाजी का इससे भी ज्यादा ख्याल करें क्योंकि उनको मेरे अनुभव के अनुसार दिल की प्राब्लम में हार्ट ब्लॉकिज तो फौरी तोर पर उनको जैतुन का असली सिर्का तीन तीन चमच सुबा शाम खाने के बाद देना शुरू कर दे ये तो कभी भी कोई भी बड़ी परशानी उनको हो सकती है जी सीकर राजिस्थ जी मेरे तीन चार साल से है पैरों की अंगुलियां के बीस से लेकर और गट्टे होते हैं इतनी दूर तक थाले से थाले से होते हैं को पुछ कुछ कुछ दुआई बहुत ली और को देशी दुआई भूब लेली लेकन क्या प्रोप्लम है कोई लिवर्म के समद्दिस कुछ खान पिन कर लेता हूं उससे होती है किसे होती है आपकी उम्र क्या है उमर 52 साल है ठीक है अँदिखे यह बहुत कम लोगों को होता है करोडों में किसी एक को मैंने भी अपने जीवन में एक ही मरीज जैसा देखा जिसको यह प्रवलम है तो उनको मैंने जो निश्का बताया आप समञज ले एक आता है नमक जैतून नमक जैतून एक तरह का नमक जैसा बिल्कल देखता है लेकिन नमकीन नहीं होता य Skin पहचान है कि नमक जैसा दिखने वाला पदार नमकीन नहीं है तो ये ले लिज़े आप सो दो सो ग्राम खरीद ले आपकी बीमारी के लिए काफी होना चाहिए दस वारा रुपे रोस कब पंदर रुपे रोस का इलाज है एक या दो चुटकी सुबा पानी मिला के खाए चुटकी में जितना आ जाए एक या दो चुटकी शाम को पानी मिला के खाने के बाद पी लें खाने से पहले भी पी सकते इस सो दो सो ग्राम अगर असली मिल गया तो इसके खत्म होने से पहले आपको रोग मुक्त होना मुमकिन है जी रोहिनी से है जैपाल जी स्वागत है आपका जी नमस्कार जी नमस्कार हलो जी अदाब बाक्षाब नमस्कार जी जैहिन बताईए भाई क्या सवाल है ये हमारी माड़म का जी सूगर की नमारी है कितने साल उसे है क्या साल हो गए जी उनकी उम्र क्या है फोटी एट अधिकी जैपाल जी मैं यही बात कहता हूं कि फोटी के बाद यह सब बीमारी आनिकते हैं चाहे कोई भी हो चाहे डॉक्टर हो हकीम हो वैद हो अगर वो जैतून का सिर्का ले लिया करें तो पिर यह खत्रा खत्म हो जाता है तीन चार बीमारी हो खत्रा टल जाता है शूगर का और यह कालिस्टॉल का हार्ट ब्लोकिश का और फालिस का खत्रा हर चालिस साल के आदमी के कभी भी जाए पचास साल में हो पैटालिस साल में हो लेकिन यह खत्रे हर आदमी पर आने लगें कुछ ऐसा खान पीन हो गया हमारा खान पान ऐसा हो गया माहूल ऐसा हो गया ऐसे दूशित हवा और पानी हो गए और सब चीजें सबजी से लेकर दूद तक सब दूशित और नकली मिलने लगे तो अब हर शक्त को चालिस साल के बाद साबदान हो जाना चाहिए जो दवा खिलाते हैं वो खिलाते रहें और जैतुन का सिर्का तीन चमबच शाम को तीन चमबच दुपैर में खाने के बाद छोटे चाय के चमबच पाने मिला कर पिला दिया करिये सारी जिन्दगी सेहत के साथ गुजार सकती है लेकिन वो दवा भी खाएं जो डॉक्टर ने दीवी है इससे बहुत फायदे उनको मुम्किन है प्लाजपत नगर से है सुनीता जी स्वागत है आपका हां जी मैं सुनीता बोल रही हूं हां जी को ना यूरिन की प्राब्लम है यूरिन रुक रुक के आता है बड़ा टाइम लगता है यूरिनी ना आपके उम्र क्या है मेरी उम्र है सिस्टी ठीक है कितनी उम्र है साथ और ये परेशानी भी जादा तर लोगों को होने लगी और इसका भी एक निवारन है बहुत अच्छा जो भी मैं रो मैटेरिल बता वो असली मिल जाना चाहिए आपको नमक जैतून आता है नमक जैतून ये विल्कुल ऐसा ही लगता जैसे आपके किचेन के डबे में नमक भरावा रहता है वैसा ही सफैद है लगी नमकीन नहीं होता है ये ले लीजे तोड़ा सा सौद्व सो ग्राम फरीदले बारा चौदा पंदा रुपे रोज का इलाज है एक चुटकी या दो चुटकी पानी में मिला कर रोज आना एक बार या दो बार बस कभी भी ले लिया करें खाने से पहले खाने के बाद यह लेना शुरू करें आपकी समस्या का निदान मुम्किन है जी तो आपकी समस्या का निदान हो जाए है उसके आप अच्छे बहतरी जान सकते हैं और यह कोई मामूली नुसके नहीं होते हैं बहुत कीमती होते हैं जो आप सीधा जानते हैं हकीम सहाब से तो अगर आप लोग हकीम सहाब से बात करना चाहते हैं वो भी लाइव तो इन नमबर्स पर आप कॉल कर सकते हैं जो आपके पर्चर हैं हकीम सिलिमान खान साहब जो लाइव आप सभी के साथ जुड़े हुए हैं हकीम साहब एक प्रोग्राम में हमारे साथ एक कॉलर जुड़े थे जिनकी बच्ची की उम्र काफी कम थी लेकिन उनकी लिवर में पानी भर गया था कारण क्या हो सकते हैं छोटे बच्च पर फाइदे की होती है वो अलोपैथी मानी गई है जो पिछले सौ साल से हम ये खा रहे हैं जब हम अपनी मा के कोक में होते तब भी खाते हैं तब हम पैदा होते जब भी सब वैक्सिनेशन उसी का होता है ये दवाएं बहुत अच्छी हैं लेकिन जब हम किसी बीमारी में पढ़ जाते हैं जैसे हमें मलेरिया, टाइफाइड, डेंगी, ऐसे बुखार आने लगें तो इसकी दवाएं बहुत अच्छा काम करती हैं लेकिन उसके बाद हमें जरूर या उसके साथ हमें जरूर यूनानी लेना चाहिए क्योंकि वो इतनी गरम और तेज दवाईयां है कि हमारे लीवर या किटनी को शती पहुचा कर ही जाती हैं तो मेरा उन सबसे निवेदन है जो लोग ऐसी दवाईयां खाते हैं और लीवर में पाबलम ना आए अक्सर पी लिया हो जाता है इन इलाज के बाद अक्सर पी लिया हो जाता है तो जिनका पूरा जीवन दवा खा खानी ही खानी है तो वो जैतून का नमक आता है जैतून का नमक वो रोजाना एक चुटकी या दो चुटकी पानी में लाकर ले लिया करें तो उन दवाओं के असर को नुखसाना को खतम कर देता है और किटनी से जल्दी से साफ कर देता है किटनी को माई देता है लीवर को म बरतन माजते हैं जब गंदे हो जाते हैं तो हमें जिसे जहावे की जरूत पड़ती है बरतन माजने के लिए नहीं तो साफ नहीं होते हैं तो यह जहावा है किड्नी का लीवर का में पार्ट्स ऑबाडी जो जरूरी हमारे पार्ट है बाडी के उनके तो जरूर यह एक चुट की लिया करें जिर लोग को हमेशा दवाएं खानी होती है